नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है, मैं हूँ शिखाधूरिया दिली सिर्थ एम्स के सुरक्षा कर्मी से मारपीट मामले में दिली के एक अदालत ने आम आदमी पार्टी के विधायग सोमनात भारती को दोशी करा दिया है आदालत ने 2016 केस मामल lane में शनिवार को अपना फैसला सुनाया सोमनात भारती पर एम्स के सुरक्षा कर्मचारी से मारपीट का आरप लगा था कोट ने इसी मामले के चार अन्य आरोपियों को बरी कर दिया है सोमनात भारती को एम्स करमचारी के साथ मारपीट करने के लिए IPC की धराओं के तहर मारपीट करने सरकारी करमचारी की काम में बाधा डाले और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुचाने के लिए दोशी ठराया गया है इन सभी मामलों में अधिक्तम दो साल की सजा का प्राफथान है आपको बता दे चार साल पहले के इस मामले को लेकर बताया जा रहे कि सोमनात भार्थी दिली के पहले ऐसे मंत्री हैं जिने अदालत सजा सुनाएगी कोट ने इस मामले में आरोपी बनाये गए चार अन्य लोग जगत सेनी दिलेपचा, संदीप, उर्फ, सोनू और राकेश पांडे को परी कर दिया है साल 2016 में इम्स के मुखे सुरक्षा अधिकारी ने सुरक्षा करमचारी से मारपीट के मामले में होस्का स्थाने में शिकायत दर्च कराई थी शिकायत के आधार पर पूलिस ने सोमनात भारती के खिलाफ दंगे भड़काने के लिए सरकारी संपत्ति को नुक्सान पहुंचाने सरकारी करमचारी के काम में बाधा डालने और करमचारी के साथ बद सुलूकी करने की धाराओ में एफायार दर्च की थी इस खबर में फिराल इतना ही, तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें One India Hindi के साथ